Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, रेलवे की तरफ से एक और ऑफिशियल अपडेट आ चुका है। जैसा कि आप जानते हैं कि एएलपी के लिए फॉर्म स्टेटस का यहाँ पर जो है नोटिस तीन चार दिन पहले दिया गया था और फिर सत्ताईस से इकतीस के बीच में स्टूडेंट को मौका मिला कि वो अपने फ़ोटो और सिग्नेचर को चेंज कर दें। देखो, रेलवे नहीं चाहता बिल्कुल भी एग्जाम्स में डिले हो, इसलिए पहले से ही छात्रों को बोला गया कि आपको मौका दिया जा रहा है, आप फोटो सिग्नेचर को अपडेट कर दो ताकि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो और फिर से आपको लिंक की डिमांड ना करनी पड़े। अब वो एलपी के लिए तो अभी अपडेट चल ही रहा था, इसी बीच में यहाँ पर टेक्नीशियन Grade-1 और ग्रेड 3 की जो वैकेंसी के लिए स्टूडेंट ने अप्लाई किया है उसके लिए भी रेलवे ने नोटिस जारी कर दिया है। और आप लोग कह सकते हैं कि रेलवे पूरी तरह से सुपर फास्ट मोड में अभी चल रहा है। तो चलिए देखते हैं कि इस नोटिस में क्या कुछ दिया गया है और कब से कब तक टेक्नीशियन वाले स्टूडेंट अपने फॉर्म को अपडेट कर सकते हैं। उससे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा, अगर आप टेक्नीशियन की तैयारी कर रहे हैं, चाहे Grade-1 की चाहे ग्रेड 3 की, तो आप अपना सिलेबस कंप्लीट करने के लिए मैथमेटिक्स और रीजनिंग की इन दोनों बुक्स का यूज़ कर सकते हैं। किरण पब्लिकेशन की तरफ से आती हैं, चैप्टर वाइज और टाइप वाइज आपको सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद टेक्नीशियन Grade-3 के लिए आप लोग प्रैक्टिस वर्कबुक का इस्तेमाल कर सकते हैं। न्यू जो आपका एग्जाम पैटर्न है उसके आधार पर यहाँ पर आपको क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। सेम बुक आपको यहाँ पर सिग्नल यानी कि Grade-1 के लिए भी देखने को मिलती है, यहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और उसके अलावा Basic Science & Engineering की बुक की तलाश अगर आपको है तो भी आप किरण पब्लिकेशन की इस वाली बुक का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें थ्योरी के साथ आपको एमसीक्यू भी देखने को मिल जाते हैं। ये सारी बुक्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर नज़दीकी बुक स्टोर से भी आप इनको परचेज कर सकते हैं। अब आ जाते हैं नोटिस पर। देखो, नोटिस यहाँ पर जारी हुआ है। सबसे पहले डेट आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, अट्ठाईस पाँच दो हज़ार चौबीस की आज ही की डेट है। और अभी कुछ ही सेकंड पहले ये जो नोटिस है वेबसाइट पर आया है। Important notice, attention for the application of C N दो हज़ार चौबीस technician Grade-1 signal and various category of technician Grade-3, access for uploading proper passport size photograph and signature. तो यहाँ पर इन लोगों को Grade-1 और ग्रेड 3 टेक्नीशियन वाले स्टूडेंट को मौका दिया जा रहा है कि वो भी अपने फोटो को अपडेट कर सकें। फर्स्ट पॉइंट में कहा गया the photo signature of few applicant against C N दो दो हज़ार चौबीस technician Grade-1 signal and various category of technician Grade-3 is not as per standard, यानी कि कुछ लोगों के फोटो सही नहीं पाए गए हैं। To avoid rejection of application now these applicants are hereby given opportunity to upload the fresh passport size photo and signature, यानी कि ऐसे लोगों को एक मौका दिया जा रहा है ताकि उनका फॉर्म रिजेक्ट होने से बच जाए। The email S M S will be send to all such applicant, ऐसे लोगों को ईमेल और मैसेज के माध्यम से सूचित किया जा चुका है। और आगे कहा गया है कि link will be available from तीन छः, ठीक है, तो तीन जून से लेकर सात जून तक आपको मौका दिया जा रहा है कि आप लोग अपने फॉर्म को अपडेट कर सकते हैं और उसमें फोटो और साइन को चेंज कर सकते हैं। It may be noted that if any applicant fails to upload proper photo and signature by सात जून will result in automatic rejection. अगर सात तारीख तक आप अपडेट नहीं करते हैं तो आपका फॉर्म ऑटोमेटिक रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने जो हेल्पलाइन नंबर भी दिया है, तो सारी चीज़ें बिल्कुल सेम ही हैं, लेकिन डेट्स यहाँ पर चेंज है। तो अब एएलपी के बाद आपको टेक्नीशियन में भी ये मौका मिल रहा है, जिसका फ़ायदा आप लोग जरूर उठाएं। और अगर आपके फॉर्म में फोटो सिग्नेचर गलत है और आपके पास मेल मैसेज आता है तो उसको अपडेट जरूर करें। बाकी ऐसी अपडेट्स आपको हमारे चैनल पर लगातार मिलते हैं, इसलिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ये नोटिस आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है।